नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
झारखंड स्टेट स्टूडेंट यूनियन ने सांसद पीएन सिंह के आवास का किया घेराव, नई नियोजन नीति का मामला। राज्य के वर्तमान 60-40 नियोजन नीति से झारखंडी छात्रों में काफी नाराजगी है। छात्र पिछले पाँच महीने से लगातार राज्य सरकार के खिलाफ आंदोलन कर रहे हैं। बता दें, झारखंड स्टेट स्टूडेंट यूनियन की ओर से 11 जून तक 31 दिवसीय महाजन आंदोलन जारी है। महा आंदोलन के पहले चरण में 25 मई तक राज्य के सभी इक्यासी विधायक और 14 सांसदों से लिखित तौर पर समर्थन मांगा जाएगा। इसी दौरान बुधवार को बड़ी संख्या में छात्रों ने धनसार में धनबाद सांसद पीएन सिंह के आवास का घेराव किया। इस दौरान छात्र करीब एक घंटे तक आवास के सामने धरने पर बैठे रहे। इसके बाद सांसद ने छात्रों से मुलाकात कर समस्या सुनी। सांसद पीएन सिंह ने छात्रों को हर संभव मदद करने का आश्वासन देते हुए उनके अभियान को समर्थन दिया है। बता दें, कार्यक्रम की अगुवाई कर रहे छात्र नेता अजीत कुमार महतो ने बताया है कि अब तक 12 से अधिक विधायक और सांसदों से लिखित समर्थन पत्र प्राप्त कर लिया गया है। राज्य के सभी विधायक और सांसदों की पहचान करने की समय आ गया है। जो भी विधायक हमें लिखित तौर पर समर्थन देने में बहानेबाजी करेंगे, उन्हें चिन्हित किया जाएगा। मौसम विभाग के अनुसार झारखंड के सात जिलों में रेड अलर्ट की संभावना है। इसे लेकर विभाग ने चेतावनी भी जारी कर दी है। इसमें पश्चिमी सिंहभूम, पूर्वी सिंहभूम, डाल्टनगंज, देवघर, गोड्डा, गढ़वा और सरायकेला खरसावां शामिल हैं। बता दें, इन जिलों में अगर ऐसे ही गर्मी का कहर जारी रहा तो मौसम विभाग रेड अलर्ट जारी कर देगा। झारखंड में 18 जिलों का तापमान 40 डिग्री के पार पहुँच गया है। भीषण गर्मी से लोग बेहाल हैं। दोपहर को अब लू भी चलने लगी है। लगातार लोग लू की चपेट में आ रहे हैं। मौसम में उतार चढ़ाव के कारण लोग बीमार भी हो रहे हैं। सबसे अधिक परेशानी इन धूप में फल, सब्जी, ठेला, खोमचा वालों को उठानी पड़ रही है। बता दें, दिन भर उन्हें धूप में काम करना पड़ रहा है। वहीं शाम सूरज ढलने के बाद थोड़ी बहुत राहत मिल रही है। ट्रैफिक पर तैनात पुलिस जवानों को भी हालात इस धूप में ठीक नहीं है। वहीं मौसम वैज्ञानिक अभिषेक आनंद ने बताया है कि आने वाले चार से पाँच दिनों तक गर्मी से लोगों को राहत नहीं मिलेगी। Ranchi में राज्य स्तरीय खरीफ कार्यशाला में बोले कृषि मंत्री बादल, झारखंड में मोटे अनाज की खेती को बढ़ावा देकर किसानों के आर्थिक स्थिति को सुधारने की कवायद चल रही है। इसको लेकर हेसांग के पशुपालन निदेशालय सभागार में कार्यशाला का आयोजन किया गया, जिसमें राज्य के कृषि मंत्री बादल पत्रलेख ने कहा है कि जब तक किसानों का जीवन बेहतर बनाने की ललक और समर्पण का भाव पदाधिकारियों में नहीं होगा, तब तक हम लाख योजना बना ले किसानों का जीवन खुशहाल नहीं बना सकेंगे। बता दें, कृषि मंत्री ने कहा है कि किसानों की हर समस्या को जब तक अधिकारी और पदाधिकारी अपनी समस्या नहीं समझेंगे, तब तक किसानों की समस्या का समाधान नहीं होने वाला है। राज्य के किसानों का सरकार और अधिकारियों के प्रति विश्वास का भाव होगा तो आपके प्रति उनका भरोसा बढ़ेगा।
कृषि मंत्री बादल पत्रलेख ने कहा है कि सरकारी राशि का आवंटन और खर्च ही काफ़ी नहीं है, बल्कि अन्नदाताओं की समस्या को करीब से देखने, समझने और उसे दूर करने की जरूरत है। छह दिन की देरी से प्रवेश कर सकता है मानसून। Jharkhand में मानसून इस साल देरी से दस्तक देगा। बता दें, मौसम विभाग का पूर्वानुमान है कि केरल में बंगाल की खाड़ी से मानसून का प्रवेश चार जून के आसपास होगा। इसका आंशिक असर Jharkhand में भी होने की संभावना है। सामान्य तौर पर Jharkhand में मानसून 14 से 15 जून के आसपास प्रवेश करता है, लेकिन इस बार छह दिन की देरी से यानी 20 जून को दस्तक देगा। हालाँकि यदि सामान्य रुख में ज़्यादा बदलाव हुआ तो थोड़ी और देरी हो सकती है। मानसून में देरी ही केवल चिंताजनक बात नहीं है, समस्या यह भी है कि मौसम विभाग ने पहले ही प्रदेश में औसत से पाँच फीसदी कम बारिश का पूर्वानुमान व्यक्त किया है। बता दें कि बंगाल की खाड़ी की ओर से केरल के रास्ते भारत में प्रवेश करने वाला मानसून Jharkhand में मध्य जून को दस्तक देता है। गढ़वा पलामू लातेहार में अवैध खनन मामले में Jharkhand हाई कोर्ट ने पीएजी से मांगा जवाब। Jharkhand हाई कोर्ट ने पलामू, गढ़वा और लातेहार जिले में हो रही अवैध माइनिंग की जांच को लेकर दायर जनहित याचिका पर बुधवार को सुनवाई की। चीफ जस्टिस संजय कुमार मिश्र व जस्टिस आनंद सेन की खंडपीठ ने मामले की सुनवाई के दौरान प्रार्थी का पक्ष सुनने के बाद प्रधान महालेखाकार Jharkhand को मामले में जवाब दायर करने का निर्देश दिया। कोर्ट ने कहा है कि अगर मामले में जाँच की गई है तो उसकी रिपोर्ट प्रस्तुत की जाए। बता दें, पूर्व में खंडपीठ ने इस मामले में प्रधान महालेखाकार को प्रतिवादी बनाया था। वहीं राज्य सरकार की ओर से तीन सदस्यीय विशेष समिति की रिपोर्ट प्रस्तुत की गई। इस पर आगे की सुनवाई के लिए खंडपीठ ने पाँच जुलाई की तिथि निर्धारित की। इससे पूर्व प्रार्थी की ओर से अधिवक्ता राजीव कुमार ने पक्ष रखा। राष्ट्रपति के Jharkhand आगमन को लेकर तैयारी। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू 24 मई को Jharkhand दौरे पर आ रही हैं। इसको लेकर तैयारियां जोरों पर है। देवघर के बाबा मंदिर में राष्ट्रपति के आगमन को लेकर मंदिर प्रशासन ने पूजा के लिए सभी प्रकार की तैयारियां को लेकर मंदिर सहायक प्रभारी सहित अन्य कर्मियों को दायित्व सौंपा है। वहीं Ranchi में ट्रिपल आईटी के दीक्षांत समारोह में शामिल होने को लेकर डीसी एसएसपी ने कार्यक्रम स्थल का भी जायजा लिया। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू का देवघर के बाबा मंदिर में 24 मई को आगमन होने वाला है। महामहिम बाबा के दरबार में 40 मिनट तक रहेंगी। इसके लिए बाबा मंदिर प्रशासन की ओर से युद्ध स्तर पर तैयारी की जा रही है। गैंगस्टर अमन श्रीवास्तव को मुंबई से लाया गया Ranchi. Ranchi, रामगढ़, चतरा, लोहरदगा, हजारीबाग और लातेहार में अपना सिक्का जमाने वाला गैंगस्टर अमन श्रीवास्तव को Jharkhand एटीएस की टीम बुधवार को मुंबई से Ranchi लाई है। बता दें, हवाई मार्ग से उसे मुंबई से Ranchi लाया गया। फिलहाल अमन श्रीवास्तव को धुरवा स्थित एटीएस ऑफिस में रखा गया है। संभावना है कि जल्द उसे कोर्ट में पेश कर रिमांड पर लिया जाएगा। बता दें कि मंगलवार को Jharkhand और मुंबई एटीएस की संयुक्त टीम ने गैंगस्टर अमन श्रीवास्तव को मुंबई के वासी रेलवे स्टेशन से गिरफ्तार किया गया। उसके पास से कई मोबाइल और दर्जनों सिम कार्ड बरामद किए गए। पुलिस ने बरामद मोबाइल का सीडीआर निकाला है। उसमें कई नेताओं, अफसरों और सफ़ेद पोशों के नंबर भी मिले हैं।
ग्यारहवीं में नामांकन को लेकर भाग दौड़ शुरू। सीबीएसई व आईसीएसई दसवीं बोर्ड परीक्षा का रिजल्ट जारी हो गया है। अब ग्यारहवीं कक्षा में नामांकन को लेकर भाग दौड़ शुरू हो गई है। Ranchi के विभिन्न निजी स्कूलों में पचपन से लेकर बानवे प्रतिशत तक अंक लाने वालों का डायरेक्ट एडमिशन लिया जा रहा है। वहीं राजधानी के विभिन्न स्कूलों ने ग्यारहवीं में नामांकन को लेकर कट ऑफ मार्क भी जारी कर दिया है। हालांकि कुछ स्कूलों द्वारा नामांकन प्रक्रिया के तहत पूर्व में परीक्षा लेकर प्रोविजनल एडमिशन भी लिया गया था। इन स्कूलों में भी डायरेक्ट एडमिशन के लिए कट ऑफ मार्क जारी किया गया है। वहीं कई स्कूलों द्वारा ग्यारहवीं में नामांकन को लेकर पूर्व में परीक्षा ली गई थी। परीक्षा में सफल छात्रों की सूची भी स्कूल द्वारा जारी की गई थी और प्रोविजनल एडमिशन भी लिया गया था। एनोस एक्का का Hemant सरकार पर निशाना। सिमडेगा नगर परिषद कार्यालय के निकट Jharkhand पार्टी द्वारा स्थानीय समस्याओं को लेकर धरना प्रदर्शन किया गया। धरना प्रदर्शन में मुख्य रूप से Jharkhand पार्टी के केंद्रीय अध्यक्ष Jharkhand के पूर्व मंत्री एनोस एक्का शामिल थे। एनोस एक्का ने Hemant सरकार पर निशाना साधते हुए कहा है कि राज्य में सरकारी अधिकारी और कर्मचारी पूरी तरह से बेलगाम हो गए हैं। बता दें, पूर्व मंत्री एनोस एक्का ने कहा है कि राज्य में बालू के लिए हाहाकार है। साढ़े तीन साल गुजर जाने के बाद भी Jharkhand सरकार बालू घाट की नीलामी नहीं करा पा रही है। Jharkhand हाई कोर्ट ने केंद्रीय गृह मंत्रालय से मांगा जवाब, बांग्लादेशी घुसपैठ का मामला। Jharkhand हाई कोर्ट की खंडपीठ में राज्य में बांग्लादेशी घुसपैठ के खिलाफ दाखिल जनहित याचिका पर सुनवाई हुई। सुनवाई के दौरान अदालत ने केंद्रीय गृह मंत्रालय से जवाब मांगा है। बता दें, अदालत ने केंद्रीय गृह मंत्रालय से पूछा है कि किन परिस्थितियों में राज्य में बांग्लादेशी घुसपैठी हो रही है, क्या इस पर रोक लगाने के लिए केंद्र सरकार की ओर से कोई कार्रवाई की गई। इस मामले में केंद्रीय गृह मंत्रालय को चार हफ्ते में अपना जवाब कोर्ट में प्रस्तुत करना है। बता दें, इस मामले में अगली सुनवाई उन्नीस जून को होगी। हाईकोर्ट में याचिका की सुनवाई के दौरान गृह मंत्रालय की ओर से अधिवक्ता प्रशांत पल्लव ने कोर्ट में पक्ष रखा है। वाम मोर्चा का राज्य सम्मेलन 19 मई को Ranchi में। वाम दलों ने राज्य में मुख्यमंत्री Hemant सोरेन के नेतृत्व में चल रही सरकार के कामकाज पर नाराजगी जताते हुए आंदोलन छेड़ने का निर्णय लिया है। बता दें, 19 मई को पुराने विधानसभा भवन में होने वाले पार्टी के राज्य सम्मेलन की तैयारी को लेकर आयोजित बैठक में वाम दलों ने एक स्वर से राज्य में विस्थापन, पलायन, जमीन के मुद्दे, पांचवीं अनुसूची के अंतर्गत ग्राम सभाओं के अधिकार, पेशा, काश्तकारी कानून की रक्षा, मजदूरों का न्यूनतम वेतन, राज्य के स्थानीय युवाओं का नियोजन, स्थानीय नियोजन नीति जैसे मुद्दों पर आंदोलन करने का निर्णय लिया है। बता दें, इन मुद्दों पर प्रखंड, जिला और राज्य स्तर पर होने वाले आंदोलन की रूपरेखा उन्नीस मई को होने वाले राज्य स्तरीय सम्मेलन में तय होगी। राज्य स्तरीय सम्मेलन 350 से अधिक वाम नेताओं का जुटान होगा। असिस्टेंट प्रोफेसर नियुक्ति का रिजल्ट जल्द होगा जारी। Jharkhand में असिस्टेंट प्रोफेसर नियुक्ति का रिजल्ट जल्द जारी होगा। हाईकोर्ट ने जेपीएससी को 31 जुलाई से पहले रिजल्ट जारी करने का निर्देश दिया है। बता दें, Jharkhand में असिस्टेंट प्रोफेसर के पद के लिए इंटरव्यू के बाद रिजल्ट का इंतजार कर रहे अभ्यर्थियों के लिए अच्छी खबर है। इस मामले में Jharkhand हाईकोर्ट ने जेपीएससी को इकतीस जुलाई से पहले रिजल्ट जारी करने का निर्देश दिया।
हाई कोर्ट के अधिवक्ता धीरज कुमार ने बताया कि न्यायाधीश डॉक्टर एस एन पाठक की अदालत ने इस मामले में मौखिक आदेश जारी किया है। उन्होंने बताया कि रिजल्ट जारी करने की मांग को लेकर सरस्वती गगराई ने याचिका दाखिल की थी। याचिका पर सुनवाई के दौरान न्यायाधीश डॉक्टर एस एन पाठक की अदालत ने कहा है कि रिजल्ट जारी होने में विलंब से अभ्यर्थी का न सिर्फ समय बर्बाद हो रहा है, बल्कि इसका असर उनके भविष्य पर भी पड़ रहा है। इरफान अंसारी के समर्थन में हिंदू महासभा। कर्नाटक चुनाव परिणाम आने के बाद कांग्रेस काफी उत्साहित है। पूरे देश में कांग्रेस कार्यकर्ता जश्न मना रहे हैं। इस खुशी में जामताड़ा विधायक इरफान अंसारी ने तो अपने विधायक क्षेत्र में बजरंग बली का भव्य मंदिर बनवाने की बात भी कह डाली है। उनके इस बात का अखिल भारत हिंदू महासभा ने स्वागत किया है। दरअसल विधायक इरफान अंसारी कर्नाटक जीत के बाद कहा था कि वह जामताड़ा में भव्य हनुमान मंदिर बनवाएंगे और जल्द ही इसको लेकर ऐलान भी करेंगे। इरफान अंसारी के मंदिर बनवाने के बयान पर अखिल भारत हिंदू महासभा के राष्ट्रीय अध्यक्ष स्वामी चक्रपाणी महाराज ने कहा है कि इरफान अंसारी का मंदिर बनवाने का बयान स्वागत योग्य है और हम उनके इस बयान का हार्दिक स्वागत करते हैं और उन्हें अपना साधुवाद देते हैं। प्रधानमंत्री जून में कर सकते हैं Jharkhand का दौरा। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी अगले महीने Jharkhand आ सकते हैं। वो यहां वंदे भारत ट्रेन के उद्घाटन के लिए आएंगे। उनके संभावित दौरे को लेकर तैयारियां भी की जा रही है। बता दें, जून महीने में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी Jharkhand दौरे पर आएंगे। इसको लेकर के Jharkhand में तैयारियां शुरू हो गया है। अगर सब कुछ ठीक ठाक रहा तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जून महीने में Jharkhand दौरे पर आ सकते हैं। हालांकि अभी पीएम मोदी के आने की तारीख पर अंतिम मुहर नहीं लगी है। आदिवासी सेंगेल अभियान का गुरुवार को राजभवन के समक्ष धरना। आदिवासी सेंगेल अभियान की ओर से गुरुवार को राजभवन के समक्ष धरना प्रदर्शन किया जाएगा। इसमें Jharkhand में आदिवासियों की दुर्दशा के लिए पक्ष विपक्ष को जिम्मेदार मानते हुए Jharkhand सरकार से जवाब मांगा जाएगा। इस बीच Ranchi जोनल सेंगेल कमेटी का विस्तार किया गया। चंद्रदेव उरांव को Ranchi जोनल का संयोजक नियुक्त किया गया है। वहीं सेंगेल के पुराने नेता काजरू मुंडा को Ranchi जिला सेंगेल अध्यक्ष का भार दिया गया। एरिक रोहित तिर्की को Ranchi जिला सेंगेल युवा मोर्चा का जिला अध्यक्ष और सिद्धार्थ बखला को लोहरदगा जिला का अध्यक्ष बनाया गया है। धन्यवाद।